बहुत स्वागत फिर एक बार आपका Desi Bharat पर। इस समय भोजपुरी सिनेमा से हमें तीन सांसद मिल चुके हैं भैया, Manoj तिवारी साहब, Ravi किशन जी, Nirahua जी। Nirahua जी ने अभी <coughs> माफ करिएगा आजमगढ़ आजमगढ़ जिले से ऐतिहासिक जीत दर्ज कराई है। इससे पहले Manoj तिवारी साहब ने भोजपुरी सिनेमा से दूरियां बनाई, दिल्ली जाकर सांसद बने, दिल्ली राज्य के भारतीय जनता पार्टी के प्रेसिडेंट तक बने। Ravi किशन साहब, जिन्हें हम महानायक कहते हैं, गोरखपुर से सांसद हैं, रोजाना ही चर्चे में रहते हैं। अब Nirahua भी आ गए हैं। इस बीच Manoj तिवारी, Ravi किशन जी और Nirahua की जोड़ी बहुत ज्यादा सुनी और देखी जा रही है। कपिल शर्मा शो में भी ये तीन ही ज्यादातर जाते हैं, बहुत ज्यादा हंसी मजाक का दौर वहां चलता है। और अब यहां कल से ही एक फिल्म के बारे में बात हो रही है जहां पर ये तीनों ही अभिनेताओं ने काम किया। जी हां, आपको बताएं कि भोजपुरी में एक ऐसी फिल्म आई थी जिसमें इस समय बीजेपी के तीन सांसदों ने एक साथ काम किया था। दरअसल भोजपुरी में एक फिल्म आई थी जिसका नाम गंगा जमुना सरस्वती था। साल 2011 में आई इस फिल्म में DineshLalYadavNirahua के अलावा भोजपुरी सुपरस्टार Ravi किशन और Manoj तिवारी मुख्य भूमिकाओं में थे। बता दें कि Nirahua से पहले ही Ravi किशन लोकसभा की गोरखपुर सीट से और Manoj तिवारी नॉर्थ ईस्ट दिल्ली से बीजेपी सांसद हैं। अब चूंकि फिल्म के तीनों ही हीरो वर्तमान लोकसभा सांसद हैं तो इनकी चर्चा लाजमी है। दोस्तों, आपको बताएं कि DineshLalYadavNirahua सर का जन्म 2 फरवरी उन्नीस सौ उन्यासी को गाजीपुर के गांव में हुआ। बेहद गरीब परिवार में जन्मे Nirahua ने काफी स्ट्रगल किया। वे शादियों में जाकर भोजपुरी के गाने गाया करते थे। बाद में उनका एक भोजपुरी एल्बम निकला जो पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, बंगाल से लेकर नेपाल तक काफी पॉपुलर हुआ। इस एल्बम का नाम Nirahua सटल रहे था। इसी के बाद दिनेश लाल यादव का नाम Nirahua पड़ गया। म्यूजिक एल्बम के सफल होने के बाद Nirahua को भोजपुरी फिल्मों के ऑफर मिलने लगे और साल 2006 में उन्होंने अपना एक्टिंग डेब्यू कर लिया। इसके बाद Nirahua ने लगातार कई हिट फिल्मों में काम किया। Nirahua भोजपुरी फिल्मों के सुपरस्टार माने जाते Nirahua ने 2000 में शादी की थी। उनके दो बेटे और एक बेटी भी हैं। हालांकि फिल्म फिर भी भोजपुरी एक्ट्रेस आम्रपाली दुबे के साथ अफेयर को लेकर चर्चे में होते हैं। ये दोनों न केवल कई फिल्मों में साथ काम कर चुके हैं बल्कि अक्सर साथ में ही देखे भी जाते हैं। तो इन तीनों ही महारथियों ने, मतलब Manoj सर ने, Ravi सर ने और Nirahua सर ने गंगा जमुना सरस्वती नाम की फिल्म में काम किया। आज तीनों ही सांसद है और कल से ही ये चर्चा का विषय बना हुआ है। आप किस तरीके से इन चीजों को देखते हैं कमेंट बॉक्स में लिख के हमें जरूर बताइएगा। इस तरह की खबरों के लिए बने रहें Desi Bharat के साथ। नमस्कार।